कहानी की शुरुआत में ही हम जहांगीर खान नाम के एक अंडरवर्ल्ड के डॉन को देखते हैं और उनका ही राइट हैंड मैन था मियान मकबूल। मकबूल जहांगीर खान के बहुत ही वफादार आदमी था और वो जहांगीर खान उर्फ अब्बा जी को अपना सब कुछ मानता था और इसी के साथ उनके गैंग में और भी बहुत से लोग थे। उन्हीं में से एक थे काका नाम के एक आदमी, जो भी अब्बा जी के बहुत वफादार थे और साथ ही में मकबूल और काका दोनों अच्छे दोस्त थे। और काका के बेटे का नाम था गुड्डू। गुड्डू और अब्बा जी की बेटी सबीना दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, लेकिन इसके बारे में अब्बा जी या फिर किसी और को पता नहीं था। इसके बाद ही हम अब्बा जी की प्रेमिका निमी को देखते हैं, जो कि उन्हीं के साथ उनके घर में रहती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब्बा जी मुंबई में सबसे पावरफुल इंसान थे। वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ होते थे तो वही पॉलिटिकल पार्टी की जीत होती थी और अब्बा जी के इतने दबदबे से उनके राइवल गैंग्स काफ़ी गुस्सा थे और वो सभी अब्बा जी को उनके रास्ते से हटाना चाहते थे, लेकिन मकबूल के होते हुए वो अब्बा जी के साथ कुछ भी गलत नहीं कर पाते और अब्बा जी के ऊपर उठने वाले हर खतरे को मकबूल रास्ते से हटा देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि उनके ही शहर में एक नए पुलिस ऑफिसर आते हैं जिनका नाम था देव, और वो आने के बाद अब्बा जी के नाम का वारंट निकालते हैं और उसका ये हिम्मत देखकर सभी दंग रह जाते हैं। और एक दिन अरेस्ट वारंट लाकर पुलिस ऑफिसर देव अब्बा जी को अरेस्ट करके लेकर जाते हैं और मकबूल जब उनके रास्ते में आता है तो देव उसे थप्पड़ तक मारता है, जो बात मकबूल के दिल को काफी चुभती है। लेकिन अगले दिन सुबह ही वो लोग बेल के पेपर्स लेकर जाते हैं और अब्बा जी को छुड़ा लेते हैं और अब्बा जी के पुलिस स्टेशन में रहने के वक्त ही पुलिस ऑफिसर देव के ट्रांसफर का लेटर आ जाता है और ये सब कुछ उनका ही किया कराया था। इसके बाद मकबूल देव से उस थप्पड़ का बदला लेना चाहता था, लेकिन अब्बा जी और काका मकबूल को समझाते हैं कि वो लोग बेफिजुल का कोई खून खराबा नहीं चाहते और अब्बा जी के समझाने से मकबूल चुप हो जाता है। दूसरी तरफ हम निम्मी को देखते हैं जो कि मकबूल को मन ही मन पसंद करती थी और वो चाहते थे कि वो दोनों एक साथ रह पाए और मकबूल भी निम्मी को प्यार करता था, लेकिन वो कभी भी निम्मी को इसके बारे में बता नहीं पाता था क्योंकि वो अब्बा जी के साथ थी और अब्बा जी को मकबूल धोखा नहीं दे सकता था। इसके बाद ही हम दो और करप्ट पुलिस ऑफिसर्स को देखते हैं जो कि पैसों के लिए कुछ भी कर सकते थे और वो अब्बा जी के गैंग के लिए ही सीक्रेटली काम करते थे। इनमें से ही एक पुलिस ऑफिसर ज्योतिष शास्त्र में यकीन करते थे और उन्हें लोगों के भविष्य के बारे में पहले ही पता चल जाता था और वो लोग मकबूल को बहुत अच्छे से समझ गए थे। उन्हें पता था कि मकबूल अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बनना चाहता है और इसी बात को थोड़ा हवा देने के लिए वो पुलिस ऑफिसर ये प्रेडिक्ट करते हैं कि मकबूल छः महीने के अंदर ही अब्बा जी की जगह लेगा। और ये बात सुनकर मकबूल और काका पहले तो बहुत हंसते हैं, लेकिन जब वो पुलिस ऑफिसर इस बात पे बहुत जोर देते हैं तो वो लोग काफ़ी हैरान होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि निमी मकबूल से छुप छुप कर मिलती थी और हमें ये पता चलता है कि निमी को गुड्डू और सबीना के रिश्ते के बारे में पता है और वो मकबूल को कहती है कि अब्बा जी का कोई बेटा नहीं है और उनके बाद उनका दामाद ही उनका वारिस बनेगा और सबीना और गुड्डू एक दूसरे से प्यार करते हैं और शायद उनकी शादी होगी और इसका मतलब है कि अब्बा जी के बाद गुड्डू ही ये सब कुछ संभालेगा। और जो बात सुनकर मकबूल को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और निम्मी कहती है कि उसका सपना है कि मकबूल ये सब कुछ संभाले और उसके साथ निम्मी खुश रहे। दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि गुड्डू और मकबूल की एक दूसरे से नहीं बनते थे और हमेशा ही उन लोगों में झगड़ा लगा रहता था। दूसरी तरफ मकबूल अपने प्यार और अपनी वफादारी के बीच फंसा हुआ था। वो और निम्मी को अब्बा जी के साथ नहीं देख पा रहा था। दूसरी तरफ वो अब्बा जी को धोखा भी नहीं दे सकता था और वो इसी कश्मकश में फंसा हुआ था। लेकिन इसके बाद मकबूल एक दिन गुस्से में अब्बा जी को गुड्डू और सबीना के रिश्ते के बारे में बता देते हैं और ये बात सुनकर काका अपने ही बेटे गुड्डू को बहुत मारते हैं। लेकिन अब्बा जी अपनी बेटी की खुशी के लिए गुड्डू के साथ उसकी शादी करवाने के लिए तैयार हो जाते हैं। जो बात सुनकर मकबूल और भी ज्यादा हैरान होता है, क्योंकि उसे लगा था कि गुड्डू और सबीना के रिश्ते के बारे में पता चलने के बाद अब्बा जी गुड्डू को या तो मार डालेंगे या फिर यहाँ से कहीं दूर भेज देंगे और मकबूल का रास्ता साफ हो जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता, जिस बात से मकबूल और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। और इसके बाद देखा जाता है कि सबीना और गुड्डू की सगाई की तैयारियां होती है और मकबूल को ही सारी तैयारियां करनी पड़ती है। दूसरी तरफ गुड्डू अपने पिता काका को ये समझाने की कोशिश करते हैं कि मकबूल उसे सही नहीं लगता और वो किसी भी वक्त उन लोगों को धोखा दे सकता है। लेकिन काका मकबूल पर बहुत भरोसा करते हैं और वो अपने बेटे को समझाते हैं कि वो सब एक परिवार जैसे हैं और वो इस परिवार के बीच कोई भी गलतफहमियां ना पैदा करे। इसके बाद हम देखते हैं कि गुड्डू और सबीना की सगाई की तैयारियों का बहाना बनाकर निमी मकबूल के साथ एक दिन रहती है और वो दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आते हैं। और निमी मकबूल को बार बार ये समझाने की कोशिश करती है कि उन लोगों का एक साथ रहना तभी मुमकिन होगा जब अब्बा जी इस दुनिया में नहीं रहेंगे और साथ ही में मकबूल इस पूरे सत्ता का वारिस होगा। लेकिन मकबूल कहता है कि वो उसके पिता जैसे है, वो उन्हें नहीं मार सकता। और निमी कहती है कि तो फिर वो निमी की ही कुर्बानी की तैयारी करे, क्योंकि इसी दौरान अब्बा जी को कोई और नई एक्ट्रेस पसंद आ गई थी और निमी को डर था कि शायद उसकी जगह वो औरत ले लेगी, फिर निमी का कहीं पर भी जाने का कोई जगह नहीं होगा और मकबूल भी ये बात जानता था। इसके बाद देखा जाता है कि गुड्डू और सबीना की सगाई हो जाती है और सभी काफी खुश थे। लेकिन उसी रात को जब सारे मेहमान चले जाते हैं, उस दिन अब्बा जी के बॉडीगार्ड को निमी बड़े ही चालाकी से शराब पिला देती है और इसके बाद वो मकबूल को एक आखिरी बार पूछती है कि वो क्या करेगा और मकबूल अपना फैसला साफ साफ बता देता है। और हम देखते हैं कि रात को जब अब्बा जी के बॉडीगार्ड शराब के नशे में धुत था, उस वक्त मकबूल अब्बा जी के कमरे में जाता है और वो सोए हुए थे और उन पर गोलियां चलाता है और निम्मी भी उस वक्त कमरे में मौजूद थी। इसके बाद देखा जाता है कि गोलियों की आवाज़ सुनकर अब्बा जी का बॉडीगार्ड वहाँ पर आता है और निम्मी उसे भी गोली मार देती है। इसके बाद जब घर वाले वहाँ पर पहुँचते हैं तो निम्मी सबको ये बताती है कि अब्बा जी के किसी राइवल गैंग के आदमी ने उन्हें और उनके बॉडीगार्ड को मार डाला। इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ दिन बीत चुके थे और हम देखते हैं कि अब्बा जी के बाद अब मकबूल ही उनकी जगह लेता है और इसके बाद ही मकबूल अब्बा जी के राइवल गैंग के सारे लोगों को मार डालता है। लेकिन हम देखते हैं कि निम्मी और मकबूल ने जो कहानी अपने लोगों को सुनाई थी उन पर कुछ लोगों ने यकीन किया, कुछ लोगों ने नहीं। जैसे कि काका और उनके बेटे गुड्डू ने मकबूल की बातों पर पूरे तरीके से यकीन नहीं किया था और उन्हें लगता है कि मकबूल ने अब्बा जी की जगह लेने के लिए ही उन्हें धोखा दिया और उन्हें मार डाला, इसीलिए काका उनके गैंग से अलग होना चाहते थे। और मकबूल एक दिन काका से मिलने आते हैं और कहता है कि अगर काका को यही लगता है कि मकबूल ने ही अब्बा जी को मार डाला है तो वो खुद मकबूल को मार डाले और ये किस्सा यहीं पर ही ख़त्म करे, नहीं तो वो मकबूल के साथ मिलकर ही काम करे। और काका मकबूल की जान तो नहीं ले पाते और वो मकबूल पर यकीन करने का ही फैसला लेते हैं। लेकिन इस बात से उनका बेटा गुड्डू बिल्कुल खुश नहीं था। इसके बाद हम देखते हैं कि निमी मकबूल को ये समझाती है कि वो काका और गुड्डू दोनों को ही अपने रास्ते से हटा दे, क्योंकि वो दोनों ही कभी भी उन लोगों के लिए खतरा बन सकते हैं। और इसके बाद ही हम देखते हैं कि एक दिन काका अपने बेटे गुड्डू के साथ मकबूल से ही मिलने के लिए आ रहे थे और बीच रास्ते में ही वो मंदिर जाते हैं जहाँ पर उन लोगों पर हमला हो जाता है और काका मारे जाते हैं और गुड्डू किसी तरीके से खुद की जान बचाकर भागता है, लेकिन अपने पिता के मौत से वो बिल्कुल टूट चुका था। और फिर जब मकबूल और उसके गैंग मेंबर्स को काका की मौत की खबर मिलती है तो मकबूल बड़े ही चालाकी से काका की मौत का इल्ज़ाम गुड्डू पर डाल देता है और वो सबको ये भी बताने की कोशिश करता है कि शायद गुड्डू ने ही अब्बा जी की जान ली है। दूसरी तरफ हम सबीना को देखते हैं जो कि अपने पिता के मौत से पहले से ही बहुत दुखी थी और अब गुड्डू भी उसे काफी दूर चला गया है और वो अब अपने ही घर में बिल्कुल अकेली पड़ चुकी थी। और उसे भी कहीं ना कहीं समझ में आ रहा था कि इन सब के पीछे निम्मी और मकबूल का ही हाथ है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। इसके बाद हम देखते हैं कि गुड्डू अब्बा जी के ही एक राइवल गैंग के साथ हाथ मिला लेता है और वो कहता है कि वो मकबूल से बदला लेना चाहता है और वो राइवल गैंग का मेंबर भी गुड्डू की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद गुड्डू और उसका एक आदमी अपने सारे लोगों को लेकर एक एक करके मकबूल के आदमियों को मारने लगते हैं।
दूसरी तरफ मकबूल और निम्मी भी एक साथ रहने लगते हैं और निम्मी एक दिन मकबूल को बताती है कि वो माँ बनने वाली है और इस बात से वो दोनों ही खुश थे। लेकिन इसी दौरान हम देखते हैं कि मकबूल और निम्मी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन अब्बा जी की मौत को वो दोनों ही भुला नहीं पा रहे थे और उन दोनों को ही हमेशा हर जगह पर खून नजर आता था और उन्हें लगता था कि अब्बा जी उन लोगों पर नजर रख रहे थे और वो लोग अपने इस गिल्ट से बाहर ही नहीं आ पा रहे थे, जिस बात से धीरे धीरे निम्मी की दिमागी हालत खराब होने लगती है और मकबूल पहले से ही अपने काम को लेकर काफी परेशान था। ऊपर से निम्मी की ये हालत उसे भी अंदर ही अंदर बिल्कुल तोड़ देती है। इसके बाद मकबूल को पता चलता है कि उसका पॉलिटिकल पावर भी धीरे धीरे खत्म हो रहा है और उसे अपने गवर्नमेंट बचाने के लिए तीस करोड़ रुपयों की जरूरत है, लेकिन इतने पैसे बहुत ही कम वक्त में इंतजाम करना उसके लिए थोड़ा मुश्किल था। इसीलिए मकबूल एक आदमी से मिलता है, जो आदमी जब अब्बा जी जिंदा थे तब उनसे मिलने के लिए आया था और उसने अब्बा जी को समुंदर से कुछ स्मगलिंग का काम सौंपा था, लेकिन अब्बा जी ये काम नहीं लेते और अब मकबूल पैसों के लिए ये काम करने के लिए तैयार होता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक दिन गुड्डू अपने लोगों के साथ अब्बा जी के घर आता है और वो मकबूल के सारे आदमियों को मार के सबीना को वहाँ से लेकर जाता है। और इसके बाद एक दिन मकबूल जब काम पे था तब उसे पता चलता है कि निम्मी ने खुद की जान लेने की कोशिश की थी और उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था। और हॉस्पिटल पहुंचकर मकबूल देखता है कि उसका एक बेटा हुआ है, लेकिन ये एक प्री मैच्योर बेबी था, इसीलिए उसे केयर में रखा गया था और निम्मी की कंडीशन भी बिल्कुल ठीक नहीं थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मकबूल के लोग समुद्र से स्मगलिंग करने के दौरान इंडियन कस्टम के हाथों पकड़े जाते हैं और इसके बाद इंडियन कस्टम मकबूल के पीछे पड़ जाती है और मकबूल तय करता है कि वो ये देश छोड़कर चला जाएगा। और मकबूल अपने बेटे की जिम्मेदारी डॉक्टर पर देकर निम्मी को हॉस्पिटल से घर लेकर आता है और मकबूल निम्मी को लेकर देश छोड़कर जाने की तैयारियां करता है, लेकिन निम्मी की तबीयत के साथ साथ उसकी दिमागी हालत भी बिल्कुल खराब हो चुकी थी और वो हर जगह सिर्फ खून ही खून देख रही थी। और मकबूल को समझ में आ गया था कि अब सब कुछ खत्म हो चुका है। और निम्मी मकबूल से सिर्फ यही पूछती है कि उन लोगों ने जो कुछ भी किया वो शायद गलत था, लेकिन उन लोगों का प्यार सच्चा था। और इसके बाद हम देखते हैं कि निम्मी की भी मौत हो जाती है और दूसरी तरफ पुलिस मकबूल के घर को चारों तरफ से घेर लेते हैं और मकबूल निम्मी को एक आखिरी बार देखकर वहां से निकल जाता है। और हम देखते हैं कि वो दो करप्ट पुलिस ऑफिसर मकबूल को उस घर से बाहर निकलने में मदद करते हैं और वही दोनों मकबूल को हॉस्पिटल तक पहुंच जाते हैं और मकबूल अपने बेटे को हॉस्पिटल में लेने के लिए गया था, लेकिन उसके पहुंचने से पहले ही वहां पर गुड्डू और सबीना पहुंच चुके थे और मकबूल को लगा था कि शायद वो लोग उसके बेटे को चोट पहुंचाएंगे, लेकिन वो देखता ही है कि सबीना और गुड्डू मकबूल के बेटे को अडॉप्ट कर लेते हैं और ये देखकर मकबूल को सुकून मिलता है क्योंकि उसका बेटा भी अब सेफ था। इसीलिए वो अपनी गन वहीं पर ही छोड़कर हॉस्पिटल से बाहर आता है और गुड्डू का ही एक आदमी बोटी मकबूल को वहां पर देखता है और बोटी के पिता को भी मकबूल ने अपने हाथों से मारा था, इसीलिए बोटी अब मकबूल को मारकर अपने पिता की मौत का बदला लेता है और आखिर में मकबूल की मौत के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।